हाय एवरीवन, कृष्ण janmashtami की सबको हार्दिक शुभकामनाएँ। janmashtami पर बाल गोपाल का श्रृंगार, पूजा पाठ में कई वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है, लेकिन laddugopal के जन्म के समय सबसे महत्वपूर्ण चीज है खीरा। मान्यता है कि खीरे के बिना कृष्ण का जन्मोत्सव अधूरा माना जाता है। आइए जानते हैं क्या है janmashtami पर खीरे का महत्व। बाल गोपाल का जन्म भादों के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मध्य रात्रि में हुआ था। इस दिन रात 12 बजे laddugopal की विशेष पूजा की जाती है। इस दिन डंठल और हल्की सी पत्तियों वाले खीरे को कान्हा की पूजा में उपयोग करें। रात के 12 बजते ही खीरे के डंठल को किसी सिक्के से काटकर कान्हा का जन्म कराएँ। इसके बाद शंख बजाकर बाल गोपाल के आने की खुशियां मनाएं और विधिवत बांके बिहारी की पूजा करें। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं किस तरह से हम खीरे से laddugopal का जन्म कराते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ले लिया मैंने एक बास्केट। आपके पास कोई नई बास्केट हो या फिर कोई बर्तन हो नया, अगर नया नहीं है तो पुराना भी ले सकते हैं। भगवान तो भाव के भूखे होते हैं। पुराने बर्तन को अच्छे से, यानी कि कोई कटोरा हो किसी तरह की, जिस तरह से ये एक टोकरी है ना, कोई कटोरा हो, कोई भी खुला बर्तन हो तो वो आप ले सकते हैं। और गंगा जल हो तो बेस्ट है, उससे आप उस बर्तन को साफ कर लें। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने बास्केट ले लिया है। सबसे पहले बास्केट में फूलों को डाल दें इस तरह से। तो मैंने यहाँ पर मिक्स फूल लिए हैं, आप कोई भी फूल ले सकते हैं। और इसके बाद हम अपने laddugopal को इसके ऊपर सुला देंगे और फिर इनको अच्छे से फूलों से ही कवर कर देंगे। बिल्कुल भी हमारे laddugopal दिखने नहीं चाहिए हमें किसी तरह से। तो यहाँ पर ये देखिए फूलों से हमने इन्हें ढक दिया है। और ये देखिए इस तरह से डंठल वाला खीरा ने, अगर यहाँ पर ये देखिए इस तरह से डंठल, ये डंडी सी लगी होती है ना खीरे के ऊपर, फूल से बने होते हैं, इस तरह से अगर आपको खीरा मिल जाए तो बेस्ट है। और अगर बाय the way आपको इस तरह का खीरा नहीं मिलता तो आप सिंपल भी ले सकते हैं, बट इसी तरह का खीरा ही हमें चाहिए होता है। तो यहाँ पर इस खीरे को इसी टोकरी के अंदर इस तरह से रख दें। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से रखने के बाद आप क्या करें, इस टोकरी को अच्छे से कवर कर दें किसी दुपट्टे के साथ, नए दुपट्टे के साथ, या फिर अच्छे से कोई भी आपके पास नैपकिन हो, टावल हो, अच्छी तरह से कवर कर दें। और कवर करने के बाद इन्हें मंदिर में रख दें और साथ ही रख दें एक सिक्का। और इनके आसपास आप बिल्कुल भी शोर ना करें, बस आप भजन कीर्तन करें, भजन कीर्तन चला दें। और यहाँ पर फिर इस कपड़े को 12 बजने से पहले बिल्कुल भी ना उठाएं। जब कृष्ण जी का जन्म हो जाए 12 बजे, 12 बजे के बाद आप ये देखिए इस तरह से घंटी से, इस तरह की घंटी तो सबके पास होती ही है, और अगर घंटी नहीं है, शंख है आपके पास, शंख बजाएं और फिर इस कपड़े को हटा दें और laddugopal को आप उठाएं।
तो उठाने से पहले सबसे पहले हम ये खीरा कट करेंगे और इसे चाकू से आपको बिल्कुल भी कट नहीं करना है। तो यहाँ पर ये देखिए सिक्के से इस तरह से हम कट करेंगे। जन्म के समय जिस तरह बच्चे को गर्भ नाल काटकर गर्भाशय से अलग किया जाता है, ठीक उसी प्रकार जन्मोत्सव के समय खीरे की डंठल को काटकर कान्हा का जन्म कराने की परंपरा है। janmashtami पर खीरा काटने का मतलब है बाल गोपाल को माँ देवकी के गर्भ से अलग करना। खीरे से डंठल को काटने की प्रक्रिया को नाल छेदन कहा जाता है। और ऐसा भी माना जाता है जिस खीरे से कान्हा का नाल छेदन किया हो, अगर वो गर्भवती महिला को खिला दे तो भी कृष्ण की भांति संतान पैदा होती है। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से खीरे को इस तरह से कट कर दे और ये ऊपर वाले भाग को आपको खाना नहीं है, इसे मैं लास्ट में आपको बताऊंगी वीडियो के लास्ट में कि क्या करना है। और ये बाकी बचा हुआ भाग आप प्रसाद के रूप में सबको परिवार के हर मेंबर को खिला दें। तो यहाँ पर ये देखिए ये प्रसाद हमारा तैयार हो चुका है, इसे आप प्रसाद के रूप में खाएं, सबको दें। और यहाँ पर अब हम कान्हा जी को उठा लेते हैं और बोलते हैं इन्हें हैप्पी बर्थडे। और यहाँ पर ये देखिए इस तरह से घंटी बजाएं, शंख बजाएं और बोलें जोर से हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। उठाने के बाद फिर हम इन्हें स्नान कराएंगे पंचामृत से। तो यहाँ पर ये देखिए कोई भी बाउल ले ले, उसके अंदर फूल डाल दें इस तरह से और यहाँ पर हम अपने laddugopal को बिठा देंगे, स्नान कराएंगे। तो स्नान कराने के लिए यहाँ पर दूध, घी, दही, शहद लिया है हमने, गंगा जल लिया है। तो सबसे पहले हम दूध से स्नान कराएंगे। तो कच्चा दूध लें आप और फिर दूध के बाद हम यहाँ पर थोड़ी सी दही लेंगे, घर का बना हुआ दही है और ताज़ा दही लें आप, फ्रेश दही लें। और दही डालने के बाद फिर थोड़ा सा देसी घी डालें। अगर आपके पास गाय का देसी घी है तो बेस्ट है, और अगर गाय का घी नहीं है तो कोई भी आप देसी घी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से आप मलते भी जाएं और फिर उसके बाद हम थोड़ा सा डालेंगे शहद। और ये देखिए इस तरह से शहद डालने के बाद फिर गंगा जल से अच्छे से इन्हें स्नान करा दें। तो यहाँ पर ये देखिए laddugopal का स्नान हो चुका है। फिर इसे साफ टॉवल से, नैपकिन से आप इसे पोंछ लें। तो यहाँ पर ये देखिए तैयार करेंगे अब हम इन्हें। तो यहाँ पर जिस बाउल में हमने इन्हें स्नान कराया है इसमें हमने फूल डाले हैं। अगर आप फूल नहीं डालते तो फिर आप अमृत को, इसको सबको प्रसाद के रूप में पूरा भी पी सकते हैं, और नहीं तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा आप प्रसाद सबको दे दें। वैसे जो हम कान्हा को भोग लगाएंगे पंचामृत का, वो हम फैमिली के मेंबर को दे सकते हैं। इनमें से आप भी आप थोड़ा-थोड़ा दे दें और बाकी जो ये फूल वाला है वो आप किसी गमले में डाल दें।
तो फिर हम कान्हा की ड्रेस डालेंगे सुंदर सी। तो यहाँ पर जन्माष्टमी से पहले मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो यहाँ पर मैंने सिंपल सी ड्रेस डाल दी है। आप कान्हा जी के लिए नई ड्रेस लाएँ, नया श्रृंगार का सामान लाएँ। तो यहाँ पर ये देखिए, सबसे पहले हम इन्हें पाउडर लगाएँगे। बच्चे को जिस तरह से अच्छे से हम तैयार करते हैं, उसी तरह से ही कान्हा जी को भी हम तैयार करेंगे। पाउडर लगा दें, फिर ड्रेस डाल दें इन्हें। तो यहाँ पर हमने कान्हा जी को ड्रेस भी डाल दी है और फिर कुंडल डाल दे कानों में। जो भी कान्हा जी का श्रृंगार होता है वो आप डाल दें। हाथों में कंगन डालें, बांसुरी दें, मोर पंख लगाएँ और यहाँ पर ये देखिए कान्हा जी को पूरा अच्छे से तैयार कर ले। जो भी आप कान्हा जी के लिए नया सामान लाए हैं वो उनसे आप अच्छे से श्रृंगार कर दें। श्रृंगार करने के बाद जिस तरह से हम डीओ लगाते हैं, परफ्यूम लगाते हैं, उसी तरह कान्हा जी को भी इत्र बहुत पसंद है, तो कान्हा जी को भी लास्ट में इत्र ज़रूर लगाएँ। तो यहाँ पर ये देखिए कान्हा जी हमारे तैयार हो चुके हैं। कान्हा जी को तैयार करने के बाद झूला ज़रूर दें। अगर आप झूला नहीं लाए हैं, झूला नहीं है आपके घर में, तो आप हाथों से भी कान्हा जी को झुला सकते हैं। तो यहाँ तो झूले को भी अच्छे से आप सजा लें और उनकी अच्छे से पूजा करें, उन्हें चंदन का टीका ज़रूर लगाएँ और उनके आगे धूप जलाएँ, दीप जलाएँ और माखन मिश्री का भोग लगाएँ। भोग में तुलसी पत्र आप ज़रूर रखें और जिस तरह से यहाँ पर ये जल भी रख दिया है, जल के अंदर भी तुलसी पत्र डाल दिया है। और जिस तरह से हम छोटे बच्चे को सबसे पहले शहद चटाते हैं, उन्हें शहद भी ज़रूर चटाएँ और उन्हें झूला दें। पति पत्नी अगर साथ में झूला देते हैं कान्हा जन्म के बाद तो उनमें प्यार भी बना रहता है। तो यहाँ पर चंदन का टीका लगा दे और उन्हें शहद जरूर चटाएं। तो यहाँ पर ये देखिए जिस तरह से बच्चे को शहद चटाया जाता है सबसे पहले, तो इसी तरह से शहद भी चटा दे। और यहाँ पर ये देखिए जो हमने खीरे की डंठल को ऊपर से काटा था उसे किसी गमले में डाल दें इस तरह से। तो कान्हा जी की कृपा हमारे ऊपर हमेशा बनी रहेगी। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और आप भी इसी तरह से कान्हा जी का जन्म कराएं और चैनल को फटाफट से कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। कान्हा जी की कृपा आप पर बनी रहे। Happy janmashtami to all.